हेलो दोस्तों, मैं रवि सर आप लोगों को रवि राज दुर्गा क्लासेस पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग पढ़ेंगे class 10th math, और मैथ में बहुत छोटा सा बहुत प्यारा सा चैप्टर है जिसका नाम है polynomial, जिसको लोग बहुपद कहते हैं। तो आज चलिए हम लोग देखते हैं। देखिए सबसे पहले टेंथ बोर्ड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसका ऑब्जेक्टिव भी आता है और सब्जेक्टिव भी से क्वेश्चन आते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसका जो बेसिक हुआ polynomial का बेसिक, जहां से polynomial को समझा जा सके, वहां से हम लोग स्टार्ट करते हैं। यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन पे नहीं जाएंगे, हम लोग इसका बेसिक थ्योरी को समझेंगे। इसका इंट्रोडक्शन पार्ट है, आपको प्रॉब्लम अगले वीडियो मिलेगी। तो हम लोग इसको ना आज स्टार्ट करते हैं, ठीक। आप लोग इस वीडियो को जरूर देखिए और देखिए कॉन्सेप्ट को समझिए, ठीक। चलिए आते हैं, हम लोगों का सबसे जो चैप्टर है उसका नाम है polynomial. Polynomial, ठीक, आप भी सुने होइएगा polynomial. सबसे पहला क्वेश्चन की सर बताइए, what is polynomial, what is polynomial, कि polynomial क्या है। क्वेश्चन डायरेक्ट परीक्षा में यह भी आता है कि चार ऑप्शन देता है और बोलता है कि पहचानिए कि कौन इनमें से कौन polynomial है और कौन polynomial नहीं है। तो याद रहे कि आपको polynomial को जानने से पहले ना आपको एक छोटा छोटा दो पॉइंट जानना होगा। देखिए पहला पॉइंट क्या है आपका, polynomial को जानने से पहले आपको जानना होगा यहाँ पे एक नंबर पॉइंट जिसका नाम है वेरिएबल। वेरिएबल जिसको चर बोलते हैं, ठीक। वेरिएबल, वेरिएबल क्या होता है आप जानते हैं। वेरिएबल, वेरिएबल का मतलब जिसका मान वेरी करता हो, जिसका मान बदलता हो, वेरिएबल, ठीक। तो वेरिएबल कहते किसको है, तो आप इसको समझेंगे कि वेरिएबल किसको कहेंगे, तो जिसका मान बदलता हो, जिसका मान बदलता हो। जैसे ए बी सी डी के अक्षर आप देख सकते हैं, X Y Z dot dot dot, ये सब इसका मान फिक्स नहीं है। एक्स का मान एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, पांच भी, जैसा आएगा वैसा हो सकता है। तो ये वेरिएबल हुआ, ठीक। दूसरा कांस्टेंट, इसको अचर कहा जाता है, अचर। ये देखिए आप, एक दो तीन चार डॉट डॉट डॉट, ये सब अचर हुआ, कांस्टेंट हुआ, ठीक। तो वेरिएबल कांस्टेंट आप समझे, वेरिएबल जिसका मान बदलता हो, कांस्टेंट जिसका मान नहीं बदलता हो, वेरिएबल कांस्टेंट समझ गए, ठीक। अब इसी के आधार से ना एक polynomial का यहाँ से उत्पत्ति होता है। गौर कीजिएगा क्या हम बोल रहे हैं, वेरिएबल और कांस्टेंट, ठीक। अब देखिए अभी जस्ट आप बोले थे कि what is polynomial, तो polynomial को समझने के लिए ना आपको वेरिएबल बताएं और कांस्टेंट बताएं। अब देखिए ये वेरिएबल जो बदलता है, कांस्टेंट जो नहीं बदलता है। देखिए आप हम कुछ नंबर लिखते हैं, ये लिखे थ्री और ये लिखे एक्स। आप हमको बताइए ये थ्री क्या हुआ, कांस्टेंट, एक्स क्या हुआ, वेरिएबल। अगर थ्री एक्स एक साथ में है ना तो ये एक व्यंजक बना, ये एक व्यंजक बना थ्री एक्स, ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं नहीं।
अब अगर ये कांस्टेंट है, ये वेरिएबल है, तो आपको polynomial को पहचानने के लिए हम बोल रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, polynomial को पहचानने के लिए भाई साहब आपको एक नंबर में याद रखना है कि आपको ना वेरिएबल, क्या बोले, वेरिएबल के, वेरिएबल के, वेरिएबल के पावर को देखना है, वेरिएबल के पावर को देखना है। क्या लिखे, वेरिएबल के पावर को देखना है। आपको कांस्टेंट के पावर को नहीं देखना है, आपको वेरिएबल के पावर को देखना है। वेरिएबल के पावर को देखिए और दूसरा ध्यान रहिए वेरिएबल को पावर के देखिए, और ये वेरिएबल के पावर कैसा होना चाहिए इसके बारे में बात करते हैं। पावर जो है, पावर हमेशा क्या लिखे, हमेशा पॉजिटिव, पॉजिटिव इंटीजर, जिसको लोग कहते हैं धनात्मक पूर्णांक। कौन पूर्णांक? धनात्मक पूर्णांक। ठीक, समझ पाए क्या? आपको polynomial पहचानने के लिए हम बताएं कि polynomial अगर पहचानना है तो आपको वेरिएबल के पावर को देखना होगा। किसके पावर को देखना होगा? वेरिएबल के पावर को। वेरिएबल के पावर को आप देखिए, केवल वेरिएबल के पावर को, अगर उसका पावर कैसा रहना चाहिए, पॉजिटिव, और किसा, इंटीजर। पॉजिटिव इंटीजर है तो polynomial है, बहुपद है, नहीं तो बहुपद नहीं। ठीक, आप समझ चुके हैं। तो अब एग्जाम्पल से समझाते हैं आपको हम, देखिएगा गौर से। यहाँ देखिए two x square plus four x plus five ये लिखा हुआ है। आपको क्या बोले हैं, वेरिएबल के पावर, कांस्टेंट से कोई मतलब है ही नहीं। बोलिए यहाँ वेरिएबल तो एक्स है, इसका पावर क्या है दो, इसका पावर क्या है एक, है ना, ना कुछ तो एक। तो देखिए इसका पावर जो है धनात्मक पूर्णांक हुआ कि नहीं हुआ, धनात्मक पूर्णांक हुआ, तो ये जो है बहुपद है। ठीक है, अब कुछ लोग के मन में डाउट हुआ कि सर ये धनात्मक पूर्णांक क्या होता है। देखिए पूर्णांक धनात्मक, धनात्मक से तो स्पष्ट है कि प्लस वाला। अब पूर्णांक के मतलब सीधा सीधा वाला नंबर जो आप पूर्णांक पढ़े हैं, अगर पूर्णांक में दिक्कत है तो आप पूर्ण संख्या भी जानते होंगे, वही पूर्ण संख्या है। पूर्ण संख्या धनात्मक पूर्णांक बात बराबर हुआ, क्योंकि धनात्मक बोलिए दिए हैं तो पूर्ण संख्या काम कर जाएगा। मतलब एक दो तीन चार पांच छह, क्या नहीं होगा तो क्या नहीं होगा, धनात्मक पूर्णांक में एक दो तीन चार हो गया तो क्या नहीं होगा, तो नहीं होगा माइनस में नहीं होगा क्योंकि धनात्मक बोल रहे हैं, और बट्टा में नहीं होगा, बट्टा में नहीं होगा, और बट्टा में नहीं होगा मतलब डेसिमल में भी नहीं होगा, यानी इसका पावर होना चाहिए शुद्ध पूर्णांक चाहिए हमको, नहीं बट्टा में चाहिए, नहीं दशमलव में चाहिए, नहीं माइनस में चाहिए, शुद्ध धनात्मक पूर्णांक चाहिए। ठीक है, तो यहाँ देखिए शुद्ध धनात्मक पूर्णांक आपको मिल गया था, इसलिए बहुपद है। बात को समझे क्या? दो चार एग्जाम्पल और क्लियर करते हैं। रूट टू एक्स के पावर दो प्लस थ्री, बताइए बहुपद है कि नहीं है? देखिए ना पावर, वेरिएबल के पावर को देखिए, इसको छोड़ दीजिए, वेरिएबल पावर जो है हाँ धनात्मक पूर्णांक है, ये बहुपद है। बात को समझे क्या? एक और एग्जाम्पल देते हैं आपको, गौर कीजिएगा। पहला एग्जाम्पल, दूसरा एग्जाम्पल, तीसरा एग्जाम्पल दे रहे हैं आपको हम। लिखल है पांच के square root under x plus five, बोलिए बहुपद है क्या?
सॉरी थ्री के स्क्वायर लिखे हैं, थ्री के square root under x plus five, ये बहुपद है। आप देखिए ये तीन के स्क्वायर, हम बोले कांस्टेंट से कोई मतलब ही नहीं है, वेरिएबल को देखिए, अब वेरिएबल है रूट अंडर एक्स और रूट का मान आपको बहुत पहले से पता होगा कि रूट का मान होता है वन बाई टू। तो रूट के मान जब वन बाई टू है तो क्या मतलब एक्स के मान कितना होगा वन बाई टू। और अभी तुरंत आप बोले हैं कि वेरिएबल की पावर बट्टा उट्टा में नहीं होना चाहिए, आई बट्टा में है, इसका मतलब ये बहुपद क्या है, नहीं है। बात समझे? दूसरा एग्जाम्पल से क्लियर कर रहे हैं आपको कि अगर लिखल है four x, four x plus one by x, बोलिए बहुपद है? कुछ लोग कहेंगे है। अरे भाई ये एक्स जो है नीचे है, नीचे से जब ऊपर जाता है तो अलजेब्रा का नियम है, आप पढ़े होंगे कि नीचे से जब कोई चीज ऊपर जाएगा तो उसका पावर का जो साइन है, चिन्ह जो है बदल जाएगा। तो पावर का चिन्ह बदलेगा तो क्या हो जाएगा, आपको समझ आ गया कि एक्स की पावर माइनस वन हो जाएगा, और जैसी पावर नेगेटिव में गया वो बहुपद नहीं है, ये भी बहुपद नहीं हुआ। बहुपद पहचानने में कोई दिक्कत, बहुपद पहचानने में कोई दिक्कत, बहुपद पहचान लेंगे, बहुपद जब पहचान लेंगे, बहुपद जब पहचान लेंगे तब। चलिए आप अभी सीख चुके हैं कि कौन polynomial होगा, बहुपद होगा या नहीं होगा। अब बहुपद आप पहचान लेंगे, ठीक। बहुपद पहचानने के जस्ट बाद ना देखो भाई, बहुपद में ना सबसे बड़ा रोल जो है वो कोफिशिएंट का है, गुणांक का है। गुणांक को समझते हैं, थोड़ा सा गुणांक को समझेंगे, कोफिशिएंट को, कोफिशिएंट को इसको क्या बोला जाता है, गुणांक, गुणांक, कोफिशिएंट, कोफिशिएंट, गुणांक। ये गुणांक क्या होता है, तो देखिए किसी भी राशि के बगल में जो गुणा के रूप में रहेगा ना, किसी भी, किसी भी व्यंजक के, किसी भी मतलब नंबर के जो गुना के रूप में रहेगा वो सब गुणांक कहलाएगा, ठीक है, नो डाउट इसमें। देखिए गुणांक को समझेंगे ऐसे कि अगर ऐसे लिखा हुआ है टू एक्स स्क्वायर, ठीक है, अक्सर क्वेश्चन आता है टू एक्स स्क्वायर में, गौर कीजिएगा, एक्स स्क्वायर का गुणांक, सब लोग बोलेंगे हमको पता है, सब लोग बोल देंगे एक्स स्क्वायर का coefficient, coefficient of x square, क्या बोले, कोफिशिएंट ऑफ में टू एक्स स्क्वायर में एक्स स्क्वायर का, टू एक्स स्क्वायर में एक्स स्क्वायर का गुणांक, किसका गुणांक पूछे, एक्स स्क्वायर का, ठीक है। तो सब लोग बोलेंगे देखिए एक्स स्क्वायर के बगल में कथी है टू, तो आंसर क्या हो जाएगा टू। बहुत अच्छा। अगर मान लीजिए कोई ऐसा पूछा कि फोर एक्स पी में, फोर एक्स पी में, फोर एक्स पी में पी का गुणांक बताइए, पी का गुणांक क्या बोले, पी का गुणांक, बोलिए पी का गुणांक कौन हुआ, फोर एक्स, पी के बगल में कौन है, फोर एक्स, तो आंसर हो गया फोर एक्स। आप समझ रहे हैं। दूसरा देखिए अभी हम लिख रहे हैं तुरंत फोर एक्स स्क्वायर पी में, अब गौर कीजिएगा, अब यहां से आप देखिएगा, आपसे हम पूछे कि पी स्क्वायर का गुणांक बताइए, अब थोड़ा सा आपको दिक्कत हो सकता है, अगर समझे होंगे तो नहीं होगा, समझिएगा।
आप कहिएगा सर अभी एक्स स्क्वायर का गुणांक पूछे दो था दो लिखे, पी का गुणांक पूछे फोर एक्स था फोर एक्स लिखे। अब यहाँ क्या है कि आपसे हम पी स्क्वायर का गुणांक पूछे, यहाँ ये है पी, तो पी स्क्वायर का गुणांक कैसे बताएं, इसको समझिएगा। तो गुणांक को आप समझे नहीं है, इस, या तो उसको समझिए तब बताइएगा। देखिए यहाँ जो है इसका दो कैसे आंसर आया इसको समझिए। दो एक्स स्क्वायर में एक्स स्क्वायर का गुणांक दो क्यों हुआ, इसलिए हुआ कि जिसका गुणांक पूछा है ना उससे डिवाइड कर दिए, भाग दे दिए, टू एक्स स्क्वायर में एक्स स्क्वायर से भाग दिए तब ना टू आंसर आए, ठीक। उसी प्रकार से देखिए फोर एक्स पी में पी का गुणांक पूछा तो पी से डिवाइड किया होगा तब ना फोर एक्स आंसर आया। उसी प्रकार से जिसका गुणांक पूछता है उसे डिवाइड होता है, सीधा सीधा समझिए। तो डिवाइड होगा तो देखिए यहाँ डिवाइड करते हैं फोर एक्स स्क्वायर पी में डिवाइड कर देंगे पी स्क्वायर से, एगो पी से एगो पी खत्म, तो हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर जैसे का तैसे, फोर एक्स स्क्वायर जैसे का तैसे, और नीचे वाला पी ऊपर जाएगा तो पी के पावर माइनस वन, ये भी बोल सकते हैं। तो या तो ये ऐसे आप लिख सकते हैं फोर एक्स स्क्वायर या बटा में पी, नहीं तो और इसको लिख सकते हैं फोर एक्स स्क्वायर पी के पावर माइनस वन। ये दोनों गुना दोनों चीज एक ही है, बस लिखने का तरीका अलग अलग है। बात को समझे क्या? यानी आपको गुणांक को समझा दिए, गुणांक आप समझ पाए कि अगर गुणांक पूछेगा ना तो सीधा सीधी क्या करेंगे, डिवाइड। अब देखिए ना ई नंबर को ई नंबर को इससे गुना कीजिएगा तो आंसर आ जाएगा। तो उसी प्रकार से अगर इसको इससे गुना करेंगे, इससे गुना करेंगे तो नंबर आएगा, आ ही जाएगा। देख लीजिए पीछे पी कट के पी आ जाएगा, ठीक है। तो आप गुणांक को उम्मीद करते हैं कि समझ चुके होंगे। कोफिशिएंट कोई बड़ा टॉपिक है नहीं, आपको समझा दिए कि जैसे पूछेगा बना दीजिएगा, ठीक है। अब जब गुणांक को आप समझ गए तो अब आइए हम लोग बात करते हैं गुणांक को वेरिएबल और कांस्टेंट और कौन बहुपद है नहीं है, सब पढ़ लिए, सब समझ आ गया है। अब हम लोग पढ़ेंगे क्या, types of types of polynomial. अब आप पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ polynomial, बहुपद के प्रकार। क्या पढ़ेंगे? बहुपद के प्रकार। यहाँ पे गौर करेंगे आप, बहुपद के प्रकार बहुत सिंपल है, आप जानते भी होंगे, ठीक है। एक मिनट में रिवीजन करा देते हैं। बहुपद के प्रकार में आपको क्या पढ़ना है कि बहु-, बहुपद कितने प्रकार के होते हैं, होते हैं उससे नहीं मतलब है, हमको टेंथ में कितने प्रकार के पढ़ने हैं। हमको मुख्यतः टेंथ में तीन प्रकार के पढ़ने हैं, रैखिक बहुपद, द्विघात बहुपद और त्रिघात बहुपद, लीनियर, क्वाड्रेटिक और क्यूबिक। और लास्ट में एक क्वेश्चन जो आता है वो चार घात वाला भी होता है, तो उसके ज्यादा यहाँ मतलब है नहीं। तो आपको हम यहाँ बताते हैं, थोड़ा सा गौर करेंगे। बहुपद के प्रकार में सबसे पहला बहुपद जो अब हम लिख रहे हैं वो पहला बहुपद के नाम है क्या, लीनियर, लीनियर polynomial, ठीक है, जिसको रैखिक बहुपद कहते हैं। क्या कहते हैं? रैखिक बहुपद। अब बात है कि सर रैखिक बहुपद किसको कहेंगे, रैखिक बहुपद तो अभी सीधा सीधा बात कर रहे हैं कि रैखिक बहुपद उसे कहिएगा जिसका पावर कितना हो, वन हो। वैसा बहुपद, वैसा बहुपद, वैसा बहुपद जिसका पावर कितना हो, एक हो, जिसका पावर एक हो जाए, जिसका पावर एक, वो क्या कहलाएगा, लीनियर, रैखिक बहुपद, एक घात वाला। चलिए दूसरा नाम लिखते हैं क्वाड्रेटिक, क्वाड्रेटिक polynomial, शॉर्ट में लिख दिए हैं, इसको कहते हैं द्विघाती बहुपद। तो द्विघात बहुपद किसको कहेंगे सर, द्विघात बहुपद किसको कहेंगे? तो द्विघात बहुपद उसको कहेंगे वैसा बहुपद जिसका पावर हुआ एक था, या वैसा बहुपद वैसा बहुपद जिसका पावर कितना हो, दो हो, ठीक, जिसका पावर दो हो। तीसरा हम लोग पढ़ेंगे जिसका नाम है क्यूबिक, क्यूबिक polynomial, ठीक है, जिसको लोग कहते हैं त्रिघाती। क्या कहते हैं, त्रिघाती। तो जिसका घात कितना हो जाए, तीन, बहुत सिंपल है, जिसका घात एक वो रैखिक, जिसका घात दो वो द्विघात, और जिसका घात तीन वो त्रिघात, जिसका घात चार वो चतुर्थघात, ठीक। यहाँ भी क्वेश्चन है। तो अब तो आया कि सर मोटा मोटी टाइप्स ऑफ polynomial को आप बता दिए, रैखिक, द्विघात और त्रिघात। अब बारी बारी से तीनों बहुपद पे बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सबसे पहले कि लीनियर polynomial क्या है। चलिए अब हम लोग पढ़ेंगे लीनियर polynomial, रैखिक बहुपद। तो रैखिक बहुपद पर क्या है कि जिसका पावर कितना वन हो, वो रैखिक बहुपद होता है। तो इसका एक एग्जाम्पल देख के आपको क्लियर करते हैं कि रैखिक बहुपद कहते हैं जिसका पावर एक हो। तो ऐसा एग्जाम्पल देते हैं, आप समझ भी रहे होंगे कि टू एक्स, देखिए एक्स पावर कितना है वन, तो ये रैखिक हो गया। टू एक्स प्लस फाइव ये एग्जाम्पल। दूसरा एग्जाम्पल फाइव एक्स, ये भी बहुपद है, ये भी बहुपद है, ये सब कैसा बहुपद है देखिए तो, देखिए तो seven by two x plus five by two, ये सब कैसा बहुपद है, लीनियर, रैखिक बहुपद है, ठीक। अब रैखिक बहुपद के बारे में ना कुछ जानते हैं, इसका बेसिक कुछ होता है वो समझते हैं कि सर रैखिक बहुपद का जनरल रूप कैसा होगा। तो सबसे पहले कि रैखिक बहुपद जो होगा इस रूप में होगा, ए एक्स प्लस बी के फॉर्म में होगा, ठीक, इसका ये जनरल रूप हुआ। सब बताएंगे जनरल रूप के क्या मतलब होता है। दूसरा, रैखिक बहुपद है तो इसका पावर एक होगा, तो पावर जब एक होगा ना तो इसमें एक चीज समझिएगा, एक शून्यक होता है, उस शून्यक पर चर्चा करेंगे जस्ट। तो रैखिक बहुपद का ये जनरल रूप होता है ये, ठीक। और दूसरा हुआ कि इसका शून्यक की संख्या, किसका बोल रहे हैं, शून्यक, शून्यक की संख्या, शून्यक की संख्या, तो पावर एक है ना तो शून्यक भी क्या होगा, एक हो। शून्यक की संख्या कितना, एक, एक मतलब एक नहीं एक, कोई भी एक नंबर हो सकता है, ठीक, कोई भी एक नंबर हो सकता है शून्यक की संख्या। और इसका ग्राफ अगर खींचा जाए ना, आप समझिएगा, अगर लीनियर का ग्राफ आप खींचिएगा तो ग्राफ आपका स्ट्रेट होगा, वो उस ग्राफ कैसा होगा, सीधा होगा, स्ट्रेट होगा, पूरा कैसा होगा, स्ट्रेट होगा, सीधा होगा, ठीक। अभी आप पढ़े कि सर लीनियर polynomial का पहचान देख लीजिए थोड़ा सा, इसका जनरल रूप देखिए, इसका शून्य की संख्या क्या होगा, एक होगा क्योंकि पावर एक है, लीनियर का एक शून्य होगा, और इसका ग्राफ सीधा होगा। अब हम देखते हैं कि यहाँ एक शब्द मतलब एक आ गया छोटा सा टर्म शून्यक, जिसको कहते हैं इंग्लिश में जीरो, जीरो शून्यक। ये शून्यक क्या होता है, शून्यक को समझते हैं थोड़ा सा, ठीक। तो शून्यक को समझाते हैं, आप थोड़ा सा ध्यान देंगे, ठीक है।
अब हम लोग पढ़ेंगे एक छोटा सा टर्म है जिसका नाम है बहुपद का शून्यक। इसको पढ़ने समझने के बाद हम लोग अब स्टार्ट करेंगे कुछ। बहुपद का शून्यक, ये टर्म बार बार शून्यक आएगा, शून्यक शून्यक, वो कोई भी बहुपद का शून्यक हो सकता है, रैखिक बहुपद का शून्यक, द्विघात बहुपद का शून्यक, त्रिघात बहुपद का शून्यक, ये शून्यक का ही चर्चा है, यानी जीरो का, फाइंड जीरो, फाइंड शून्यक। तो इस पर बात करते हैं कि शून्यक निकलता कैसे है। हम शून्यक निकालने का बात अभी नहीं कर रहे, अभी हम बात करेंगे कि शून्यक होता क्या है, क्या है शून्यक, समझाते हैं। देखिए कोई भी बहुपद लिखा हुआ है, कोई भी बहुपद, बहुपद मतलब polynomial, कोई भी बहुपद में एक वैसा मान जिसको बहुपद में रखने पर वो पूरे बहुपद को क्या कर देता है, जीरो कर देता है। जो पूरे बहुपद को जीरो कर दे वैसा मान उस बहुपद का शून्य कहलाता है। बात को समझे कि नहीं समझे? मतलब आप समझ रहे होंगे बहु, बहुपद, बहुपद में वैसा मान डालिए जो पूरे बहुपद को क्या कर दे, शून्य कर दे, पूरे बहुपद को क्या करे, शून्य कर दे। आप समझ सकते हैं। तो पूरे बहुपद को शून्य कर दे वैसा मान बहुपद का शून्य कहला जाएगा। ठीक, जैसे जैसे समझाइए, जैसे समझाते हैं कि टू एक्स है, क्या है, टू एक्स है, टू एक्स है, अब माइनस सिक्स है, बात को गौर करेंगे, टू एक्स है माइनस सिक्स है, इसमें कोई ऐसा तो मान होगा एक्स के जगह पर जिसको रखेंगे तो पूरे जीरो हो जाएगा, तो वो है कितना, तीन, तीन दूना छह, प्लस छह माइनस छह खत्म। इसका मतलब इस बहुपद के लिए, इस बहुपद के लिए तीन क्या हुआ, शून्य हुआ। तो बात है कि सर आप तीन बताए, तीन कैसे आया, वो सब भी बात करेंगे, लेकिन समझे मोटा मोटी कि बहुपद के शून्य का मतलब हुआ कि वैसा एक मान जब बहुपद में जैसे ही रखेंगे ना वो पूरे बहुपद को क्या कर देगा, शून्य कर देगा। इसका मतलब वो बहुपद का शून्य कहलाएगा। यही चर्चा है पूरे एक्सरसाइज polynomial में। तो बहुपद का शून्य जीरो ऑफ polynomial समझ गए कि वैसा मान जिसको हम बहुपद में रखेंगे वो पूरे बहुपद, एक जादू है, एक जादू है, जैसे ही ओकरा बहुपद में डालेंगे पूरे बहुपद, बड़ा से बड़ा बहुपद क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। बड़ा से बड़ा आदमी अपना बहू के सामने फेल है, ये आप संसार में भी देख रहे हैं, अपना पत्नी के सामने बड़ा से बड़ा आदमी क्या है, जीरो है। वही बहुपद, वही बहु से ना बना बहुपद, वही बहुपद में क्या हुआ कि कोई भी मान रखिए बहुपद का, अगर वो जीरो कर दिया समझिए कि वो शून्यक है, वही है शून्यक, बात समझ गए, ठीक, वही शून्यक है। तो अब बात करते हैं कि बहुपद का शून्यक आप समझ गए कि इसका शून्यक तीन होगा। अब बात करते हैं कि शून्यक निकलेगा कैसे, ठीक, कैसे जानेंगे जो कौन है मान जो रखेंगे तो जीरो कर देगा, वो मान कौन है, तो उसको निकालने का तरीका है, हम अब बात करते हैं बेसिक से, ठीक है, इस ध्यान दीजिएगा आप। बहुपद के शून्यक आप समझ चुके हैं। अब हम अभी रैखिक बहुपद पढ़ रहे थे, रैखिक क्या, कौन बहुपद पढ़ रहे थे, रैखिक बहुपद, रैखिक बहुपद आप समझेंगे यहाँ पे रैखिक बहुपद, ठीक है। रैखिक बहुपद का पहचान बताएं, ए एक्स प्लस बी, ठीक, ए एक्स प्लस बी। अब देखिएगा अभी के बाद आपको रैखिक बहुपद मिलेगा तो पहचान लीजिएगा, हाँ, क्योंकि घात रहेगा, पावर रहेगा एक, तो रैखिक हो गया। अच्छा, एक शून्य निकालने के लिए भी बोलेगा तो इतना तो पता है कि रैखिक का शून्य क्या आएगा, एक आएगा, इसका ग्राफ सीधा होगा। तो सर शून्य आएगा कैसे, तो शून्य आने का तरीका है कि रैखिक बहुपद देखिएगा ना तो उसको चुपचाप आप क्या कीजिए, जीरो के बराबर कर दीजिए, चुपचाप।
उसको जीरो के बराबर कीजिए और प्रयास कीजिए कि हम x के मान ज्ञात कर लेते हैं। अगर हमको कोई बोलेगा कि x के मान ज्ञात कीजिए तो कैसे करेंगे, हम कहेंगे कि x ये प्लस बी होने जाएगा तो माइनस बी, इसीलिए x बराबर क्या हो जाएगा माइनस बी बटा में ए। बात को समझे क्या, तो बोलिए यही जो है ना इस बहुपद का क्या कहला जाएगा शून्यक। मान कैसे शून्यक निकलेगा कैसे, तो बता रहे हैं, गौर कीजिएगा। आपको रैखिक बहुपद को ना जीरो के बराबर कर देना, ठीक, जीरो के बराबर करके x का मान ज्ञात करना है। X के मान ज्ञात हो गया, वही जो मान आएगा ना वही जो मान इस बहुपद का शून्य कहलाएगा, ठीक। तो सर यहाँ माइनस बी जो है, माइनस के माइनस और बी को बोल सकते हैं कांस्टेंट टर्म है, कांस्टेंट बट्टा में ए क्या है x का गुणांक, ए क्या है ए x का गुणांक, कोफिशिएंट ऑफ x, x का गुणांक, ठीक है, लिखते हैं x का गुणांक। बात को समझे क्या, ये किसी भी फॉर्म में हो सकता है, ऐसा नहीं कि सोचिए कि बार बार यहाँ ए रहेगा यहाँ बी रहेगा, नहीं, आप इसको समझे बढ़िया से। राम बगल में एक्स प्लस में मोहन, ये भी एक बहुपद है, राम मोहन कांस्टेंट है, नंबर है, लेकिन एक्स तो वेरिएबल है, इसका पावर क्या है वन है, तो ये भी एक बहुपद है। अगर इसका शून्य पूछेगा तो यहाँ से भी निकालेंगे, ऐसा नहीं कि सबका ए बी ही रहेगा, ए बी से आप हटिए, कोई भी इस टाइप का रहेगा तो हो सकता है यहाँ कुत्ता बिल्ली जो भी है सब चलेगा, खाली एक्स होना चाहिए, उसका पावर धनात्मक पूर्णांक होना चाहिए, बहुपद कहला जाएगा, ठीक। तो अभी हम बात किए थे कि सर शून्य निकलेगा कैसे, तो हम बोले रैखिक बहुपद को जीरो के बराबर करो, जीरो के बराबर करके एक्स के मान निकालिए, वो आ जाएगा। जैसे देखिए एग्जाम्पल से, दो चार एग्जाम्पल देखेंगे आपको, रैखिक बहुत आसान होता है, बहुत एक बढ़िया में पूछता है ऑब्जेक्टिव टाइप में, कहेगा टू एक्स प्लस फाइव का शून्यक बताएं, कहेगा फाइंड शून्यक, find zero, number of zero तो एक होगा। तो अगर शून्यक निकालना है ना दोस्त, तो कुछ नहीं करो, केवल चुपचाप इसको जीरो के बराबर कर दो, अपने निकल जाएगा, जीरो के बराबर कर दिए और यहाँ से एक्स के मान ज्ञात करते तो टू एक्स बराबर ये प्लस पाँच होने जाएगा तो माइनस पाँच, ठीक है, <clears throat> इसीलिए एक्स बराबर माइनस पाँच बटा में दो। अब बताइए ये माइनस पाँच बटा में दो जो हुआ ना, इस बहुपद का शून्य कहला जाएगा। बोलिए कैसे कहलाएगा, डाल के देखो, डालो इसमें, डालेगा जीरो हो जाएगा, डाल के दिखा देते हैं टू और एक्स के जगह पर minus five by two plus पाँच, देखिए दो से दो खत्म, माइनस पाँच प्लस पाँच, जीरो आया कि नहीं। अच्छा, यह वही मान है जो बहुपद में डालने पर पूरे बहुपद को क्या कर दिया, शून्य कर दिया, अर्थात इस बहुपद का, इस बहुपद का ये शून्य कहलाया। आप समझे थोड़ा सा, दूसरा एग्जाम्पल देंगे, बिल्कुल समझ पाएंगे आप। यहाँ पे देखिए, मान लीजिए दे दिया three x plus five by two दे दिया, बोला इसका शून्यक बताओ, बताएंगे फिर वही रूल, जीरो के बराबर करेंगे, क्या करेंगे, जीरो के बराबर कर दिए, जीरो के बराबर करेंगे तो देखिए क्या होगा, थ्री एक्स बराबर minus five by two, three x बराबर माइनस फाइव बाई टू उधर गया तो इसीलिए एक्स बराबर माइनस फाइव बाई टू, कहिएगा ये तीन कहाँ जाएगा, तो इधर कथी में मल्टीप्लाई में, तो इधर कहाँ जाएगा डिवाइड में, डिवाइड मतलब नीचा, तो यहाँ आकर डिवाइड हो गया, तो हो जाएगा माइनस फाइव बाई सिक्स, यानी माइनस फाइव बाई सिक्स इस रैखिक बहुपद का शून्य कहलाएगा। क्या कहलाएगा? शून्य कहलाएगा। देख लीजिए minus five by six, minus five by six को रखिए, हो जाएगा खत्म। ठीक, एक क्वेश्चन देते हैं, आप हमको अभी बना के दिखाएंगे, जस्ट एग्जाम्पल दे रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। एक क्वेश्चन और दे रहे हैं, बनाइए। क्वेश्चन है three by two x plus five. चलिए इसको शून्य बताना है, तो कैसे बताएंगे आप देखिए कैसे बताएंगे, इसे तुरंत समझ आ जाएगा। इसको हम जीरो के बराबर करेंगे, बार बार करते हैं, कर दिए। चलिए अब जीरो के बराबर जब कर दिए तो आपको किसका मान चाहिए, एक्स का, तो थ्री बाई टू एक्स, ठीक है, बराबर हो जाएगा माइनस फाइव, माइनस फाइव होगा कि नहीं हो जाएगा। अब देखिए जब माइनस फाइव हो गया, माइनस फाइव हो गया, गौर करेंगे तो यहाँ इसीलिए एक्स बराबर क्या होगा, माइनस फाइव, आई कहाँ जाएगा, बट्टा में थ्री बाई टू पलट जाएगा, तो फाइनल आंसर हो जाएगा माइनस टेन बाई थ्री। कहिएगा यही इसका शून्यक है, हाँ यही इसका शून्यक है, नहीं विश्वास चेक करके देखो। कैसे चेक करें, इसको उठा के मैं रख दो, इसको उठा के मैं रख दो एक्स की जगह पे, अपने जीरो हो जाएगा। देखिए रख के दिखा देते हैं, तीन बाई दो है ये है, तीन बाई दो, एक्स की जगह पर कितना, माइनस टेन बाई थ्री, ये देखिए थ्री से थ्री कटेगा, माइनस फाइव एन प्लस फाइव, क्या हो गया जीरो। बात समझे, तो ये हो गया शून्य। अब आप बताइए रैखिक बहुपद का, कोई भी रैखिक बहुपद देगा क्या उसका शून्य नहीं ज्ञात कर पाएंगे? कर लेंगे आप, बहुत सिंपल है, उसको जीरो के बराबर करेंगे और आराम से एक्स के मान ज्ञात करेंगे। रैखिक बहुपद का <clears throat> शून्य निकालना आप सीख चुके हैं। अब आता है बात कि सर द्विघात त्रिघात, तो वो आएगा नेक्स्ट वीडियो में, द्विघात बहुपद का आएगा। और एक चीज और गौर कीजिए, अगर आप इस वीडियो से कुछ भी सीखे हैं थोड़ा सा भी और आगे उम्मीद करते कि सीखे, तो रेगुलर इस चैनल का सारा वीडियो देखते रहें। आप लोगों के लिए बहुत आसान से आसान करके हम वीडियो बनाएंगे और पूरा वीडियो चैप्टर वाइज एकदम कंसेप्ट वाइज डाल डाल के आपको सारा प्रॉब्लम बनवाएंगे। ठीक, अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है, आपको एक बात भी सिखाती है, तो आप इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।